इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो friends, राधे राधे। आज हम आपको बताएंगे कि महाशिवरात्रि पर और सावन में हर पूर्णमासी पर और माघ के महीने में आप कैसे पार्थिव शिव परिवार बनाकर तैयार करें। इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें मिट्टी में दूध, दही, गंगाजल, शहद और घी को मिलाना है। उसी से हमें मिट्टी को तैयार करना है। पार्थिव शिव परिवार बनाने के लिए देख लेते हैं किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। यहाँ पर मैंने ली है पीली मिट्टी और मुल्तानी मिट्टी। इन दोनों को मैंने पहले से ही पीस कर छान कर रखा है। ध्यान रखिए मिट्टी में बिल्कुल भी कंकड़ नहीं होने चाहिए। अब हम इस देख लेते हैं सामग्री क्या क्या चाहिए। कच्चा दूध, दही, घी, शहद और गंगा जल। तो चलिए सबसे पहले हम पार्थिव शिव परिवार को बनाने के लिए मिट्टी को तैयार कर लेते हैं। और friends, आप वीडियो को कहीं पर भी बीच में स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको पूरी जानकारी नहीं मिल पाएगी। मैं पूरी विधि से आपको पार्थिव शिव परिवार बनाना बताऊंगी और साथ ही बताऊंगी कि आप बिना कुछ किए खुद ही किस तरह मूर्तियों में प्राण प्रतिष्ठा कर सकते हैं, बहुत ही सरल तरीके से, कोई भी कठिनाई नहीं होगी। तो आगे तक बने रहिएगा। सभी चीज़ों को हम थोड़ा-थोड़ा मिट्टी में डालेंगे, हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। दही, एक चम्मच घी, थोड़ा सा शहद, दूध को हम सारा डाल देंगे। दूध भी हमें इतना ही इस्तेमाल करना है, ज़्यादा नहीं करना है। अगर आपके पास मिट्टी ज़्यादा है तो आप ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। अब डालेंगे हम इसमें गंगाजल। पूरी मिट्टी को हम गंगाजल के साथ ही गूँथेंगे। अब हम थोड़ा-थोड़ा गंगाजल डालकर मिट्टी को गीला कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पतली नहीं करनी है हमको मिट्टी। पार्थिव शिव परिवार बनाने के लिए अगर आपके पास चिकनी मिट्टी हो तो आप चिकनी मिट्टी से भी बना सकते हैं, पीली मिट्टी से भी बना सकते हैं। और अगर आप सांप के बिल की मिट्टी से बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा उत्तम होगा, बहुत ही शुभ फलदायी होगा। अगर आपके पास वो है तो आप प्लीज़ उसी से बनाइए। अगर आपके पास सांप के बिल की मिट्टी नहीं है तो आप पीली मिट्टी और चिकनी मिट्टी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास तो चिकनी मिट्टी भी है, मैं आपको उसी से बनाकर दिखाऊंगी। मैंने आप, आपको ये पूरा प्रोसेस करके दिखाया है कि आप पार्थिव शिव परिवार या पार्थिव शिवलिंग किस तरह बना सकते हैं, किस तरह मिट्टी तैयार कर सकते हैं। यह सही मेथड है। शास्त्रों में भी यही विधि बताई गई है पार्थिव शिव परिवार और पार्थिव शिवलिंग बनाने की। इस तरह हम मिट्टी को पॉलीथीन में कवर करके रख देंगे। हमारी मिट्टी तैयार हो चुकी है। इस तरह रखने से हमारी मिट्टी सेट हो जाएगी तो मूर्तियां भी अच्छी बनेंगी। मैंने यहाँ पर पहले से ही मिट्टी में दूध, दही, गंगाजल, शहद और घी को मिला लिया है और मैं अब शिव परिवार बना रही हूँ। आप देखिए, मैं बहुत ही सरल तरीके से आपको महाशिवरात्रि और सावन में शिव परिवार बनाना बता रही हूँ।
इससे पहले भी मैं अपने चैनल पर पार्थिव शिवलिंग की कई वीडियो डाल चुकी हूँ, उसमें मैंने संपूर्ण पूजा करके भी दिखाई है। मैं यहाँ पर सबसे पहले माता पार्वती की मूर्ति तैयार कर रही हूँ, आप ध्यान से देख रहे हैं। और बहुत ही सरल तरीके से मैं आपको मूर्ति बनाना बताती हूँ, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। मैंने कई वीडियो पार्थिव शिवलिंग की भी डाली हैं और माता सरस्वती की भी डाली है, शंकर पार्वती हरियाली तीज करवाचौथ पर कैसे बनाएं वो भी डाला हुआ है, तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उन सभी वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। और आपको मेरी बनाई हुई मूर्तियां कैसी लगती हैं प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। महाशिवरात्रि पर सावन में पार्थिव शिव परिवार की हम पूजा पूरे विधि विधान के साथ और बहुत ही सरल तरीके से कैसे करें उसका भी वीडियो मैं बनाने वाली हूँ बहुत जल्द ही। अगर आप इस तरह महाशिवरात्रि पर और सावन में पार्थिव शिव परिवार बनाकर पूजा करते हैं तो उसका अलग ही महत्व होता है और बहुत बड़ा फल भी मिलता है, हमारी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। तो यहाँ पर मैं पार्थिव भगवान श्री गणेश का निर्माण कर रही हूँ, आप ध्यान से देखिए। भोलेनाथ माता पार्वती का कोई भी त्यौहार हो, अगर हम पार्थिव शिव परिवार बनाकर पूजा करते हैं, अगर हम पार्थिव शिव परिवार बनाते हैं तो उसका अलग महत्व होता है और पार्थिव शिवलिंग अगर हम बनाकर पूजा करते हैं तो उसका अलग महत्व होता है। लेकिन पार्थिव शिव परिवार और पार्थिव शिवलिंग का बहुत ही बड़ा महत्व होता है। आपने देखा होगा कई लोग तो पार्थिव शिव परिवार बनाकर घर पर अपने पूजा करवाते हैं पंडितों से, तो क्यों करवाते हैं? इस इसीलिए कराते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएं और उसका अलग ही महत्व होता है। आपने देखा होगा कभी-कभी तो हमें पुरोहित भी नहीं मिलते हैं पूजा के लिए और हमको पता भी नहीं होता है कि पार्थिव शिव परिवार का निर्माण कहाँ होता है, कहाँ से हम बनवाएं। तो आप इस तरह खुद पार्थिव शिव परिवार बनाकर स्वयं पूजा कर सकते हैं। बस इस बात का ध्यान रखिएगा, जो मैंने विधि बताई है मिट्टी गूंथने की, घी, दूध, दही, गंगा जल और शहद मिलाकर मिट्टी को तैयार करें, उसी से पार्थिव शिव परिवार तैयार करें। इस बात का विशेषकर ध्यान रखिएगा। और ये सभी चीज़ें बहुत थोड़ी-थोड़ी डालनी है मिट्टी में, बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है। अब मैं आपको बताऊंगी बहुत ही सरल तरीके से आप इन सभी मूर्तियों में प्राण प्रतिष्ठा कैसे कर सकते हैं। आप जब भी माता गौरी की मूर्ति बनाएं तो भगवान भोलेनाथ का मंत्र का जाप करें या स्मरण करें, कहें ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, क्योंकि माता गौरी को भोलेनाथ बहुत प्रिय हैं। बहुत तपस्या करने के बाद माता गौरी को भोलेनाथ प्राप्त हुए थे, इसलिए जब भी माता गौरी की मूर्ति तैयार करें तो ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय का जाप जरूर करें।
और जब आप गणेश भगवान की मूर्ति तैयार करें तो माता पार्वती और भोलेनाथ का मंत्र जाप करें। ओम श्री गौरी शंकराय नमः, ओम श्री गौरी शंकराय नमः। जहाँ कहीं भी माता गौरी और भोलेनाथ के मंत्रों का जाप होता है वहाँ श्री गणेश भगवान जी के कान खड़े हो जाते हैं और उनमें जान भी आ जाती है। आपने भी ये कथा सुनी होगी, जब पूरे ब्रह्मांड का चक्कर लगाने की बात हुई थी कार्तिकेय और भगवान गणेश के बीच में, तो भगवान गणेश ने माता पार्वती और भोलेनाथ की परिक्रमा करके पूरे ब्रह्मांड की परिक्रमा कर ली थी। तो भगवान श्री गणेश को माँ अपने माता पिता भोलेनाथ और माता पार्वती बहुत प्रिय हैं। ध्यान रखिए, जब भी आप अपने मंदिर में श्री गणेश भगवान की मूर्ति रखते हैं तो उनका मुख उत्तर की तरफ होना चाहिए, क्योंकि श्री भगवान गणेश के माता पिता भोलेनाथ माता पार्वती उत्तर दिशा में हिमालय पर विराजमान हैं। अगर आप अपने मंदिर में भगवान श्री गणेश की मूर्ति का मुख उत्तर की तरफ रखते हैं तो इससे भगवान श्री गणेश को बहुत ही खुशी मिलती है, क्योंकि वह हमेशा उत्तर दिशा की तरफ अपने माता पिता को देखते रहते हैं। और जब आप भगवान श्री कार्तिकेय जी की मूर्ति तैयार करें तो ओम गौरी शंकराय नमः, ओम गौरी शंकराय नमः का जाप करें। भोलेनाथ माता पार्वती के मंत्रों से उनको बहुत ही सुख मिलता है, उनको बहुत ही प्रसन्नता मिलती है, क्योंकि भोलेनाथ माता पार्वती को कार्तिकेय भगवान भी प्रिय हैं और कार्तिकेय जी भगवान को माता गौरी और भोलेनाथ भी बहुत ही प्रिय हैं, क्योंकि कार्तिकेय भगवान जी माता गौरी और भोलेनाथ के सबसे बड़े पुत्र हैं। अब बात आती है शिवलिंग तैयार करते समय हम किन मंत्रों का जाप करें जिससे हमारी पार्थिव शिवलिंग की प्राण प्रतिष्ठा हो जाए। तो जब आप पार्थिव शिवलिंग तैयार करें तो श्री राम जय राम जय जय राम का जाप करें या फिर राम राम का जाप करते हुए शिवलिंग को तैयार करें। आपने देखा होगा जब भी आप भगवान भोलेनाथ तपस्या में लीन होते हैं तो वह है सिर्फ राम नाम का जाप ही करते हैं, अपने ईश्वर अपने इष्ट का जाप करते हैं। जब आप राम नाम का जाप करते हुए शिवलिंग की मूर्ति तैयार करते हैं तो अपने आप ही शिवलिंग में प्राण प्रतिष्ठा हो जाती है। इसके लिए आपको और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और आप जब नंदी बाबा की मूर्ति तैयार करें तो आपको सिर्फ बोलना है ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, या फिर आप ये भी कह सकते हैं ओम श्री गौरी शंकराय नमः, ओम श्री गौरी शंकराय नमः, क्योंकि भोलेनाथ माता पार्वती के नंदी बाबा गढ़ हैं, द्वारपाल हैं, उनकी इजाज़त के बिना आप मंदिर में प्रवेश नहीं कर सकते हैं। आपने सुना होगा कि हम जब मंदिर जाते हैं तो नंदी के कान में बोलते हैं ओम नमः शिवाय ओम, और अपनी मनोकामना कहते हैं। तो आपकी अर्जी तभी लग सकती है जब आप नंदी बाबा को खुश कर सकते हैं, नंदी बाबा को आप प्रसन्न कर सकते हैं, तभी आपकी अर्जी भोलेनाथ माता पार्वती तक जा सकती है। अगर आपको अपनी बात भोलेनाथ माता पार्वती तक पहुंचानी है तो सबसे पहले नंदी बाबा को प्रसन्न कीजिए, उनके कान में कहिए कि ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, और जो भी आपको बात कहनी है अब नंदी बाबा के कान में कहना है, तभी आपकी पूरी सीधी की सीधी बात भोलेनाथ माता पार्वती तक पहुंच जाती है। तो जब भी आप नंदी बाबा की मूर्ति तैयार करें तो ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय या फिर ओम गौरी शंकराय नमः का जाप करें तो मूर्ति में अपने आप ही प्राण प्रतिष्ठा हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, मैंने ये सारी आपको जानकारी दे दी है। और हमें पार्थिव शिव परिवार की मूर्ति को किस चीज़ का आसन देना है, इसकी जानकारी मैं आपको अगली वीडियो में दूंगी, जब मैं पार्थिव शिव परिवार की पूजा पूरे विधि विधान से करूंगी और बहुत ही सरल तरीके से जो हर कोई कर सके। और बहुत कुछ बताने को है अभी, उस वीडियो में भी मैं आपको बहुत सी जानकारी देने वाली हूँ। और फ्रेंड्स, पार्थिव शिव परिवार की मूर्ति तैयार करते समय अगर मुझसे कोई कमी हो गई हो, मुझसे कोई त्रुटि हो गई हो तो आप मुझे कमेंट कर कर बता सकते हैं, क्योंकि ज्ञान तो बांटने से ही बढ़ता है। फ्रेंड्स, मैं अपनी वीडियो में आपको कोई फेक जानकारी नहीं दूंगी। जितनी मुझे जानकारी है, जितना मुझे ज्ञान है, वो मैंने सब आपको बता दिया है। अगर मुझसे कोई गलती हुई है तो मैं उसके लिए आपसे क्षमा चाहती हूँ। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप एक दिन पहले भी मूर्ति बनाकर तैयार कर सकते हैं। बस आपको इतना करना है, जब आपकी मूर्तियां सब तैयार हो जाएं तो आपको सूखी हल्दी का थोड़ा छींटा मारना है। मैं आगे आपको दिखाऊंगी कि कैसे हमको करना है। इससे क्या होता है कि इंद्र देवता हमारी पूजा का फल नहीं लेते हैं। अगर हम हल्दी का छींटा मारकर मूर्ति को नहीं रखते हैं तो सबसे पहले इंद्र देवता पूजा करके चले जाते हैं, इसलिए यह काम किया जाता है। यहाँ पर मैंने पार्थिव शिव परिवार की सारी मूर्तियां बनाकर तैयार कर ली हैं और सूखी हल्दी का थोड़ा सा छींटा भी मार दिया है। इतनी ही ज़्यादा हल्दी नहीं डालनी है, बस थोड़ा सा ही हल्दी का छींटा मारना है सूखी हल्दी का, जिससे हमारी पूजा का या हमारी मूर्ति की सबसे पहले इंद्र देवता पूजा ना कर सकें। तो देखिए फ्रेंड्स, पार्थिव शिव परिवार तैयार हो चुका है। यहाँ पर मैंने श्रृंगार भी किया हुआ है। आप चाहें तो श्रृंगार कर सकते हैं, आप चाहें तो नहीं भी कर सकते हैं। आप ऐसे ही मूर्ति बनाकर पूजा कर सकते हैं, लेकिन याद रखिए मिट्टी को पहले से ही तैयार कर लीजिए। और अगर आप पार्थिव शिव परिवार की पूजा करना चाहते हैं तो एक हो सके तो एक दिन पहले ही आप सारी मूर्तियां बनाकर तैयार कर लीजिए, क्योंकि आजकल किसी के पास इतना टाइम नहीं होता है। और आपने देखा होगा जब भी हम ऑर्डर करके पार्थिव शिव परिवार की मूर्तियां बनवाते हैं तो वो भी एक दिन पहले ही, दो दिन पहले ही बनाकर रखते हैं, तुरंत ही बनाकर नहीं लाते हैं। तो ये थी मेरी छोटी सी जानकारी। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपनी फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बाय बाय, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।
और अगली वीडियो में मैं आपको पार्थिव शिव परिवार की पूरे विधि विधान से पूजा करके दिखाऊंगी और वो भी सरल तरीके से। राधे राधे।